आप सब बहुत अच्छ होंगे स्वागत है आपका एक मेरे न्यू वीडियो में और आज मेरे साथ इश्याद सर है आपको बताने वालो मेरे पास काफी सारे स्ट्वेंट का पुजेटीब है मैंने खुद फीडबेक लिया है सबसे तो फीडबेक भी पुजेटीब आ रहे है और फीको बैस का रिक्वेस्ट आ रहे है स्ट्वेंट से रिजन के बहुत सरे परसन हैं जो और लेडी फाइनेंस फिल्ड में वर्क कर रहे हैं तो वह अपना केरियर फ्यूचर फाइनेंस फिल्ड में ही बनाना चाहते हैं इसलिए फीको बैस के रिक्वेस्ट रेज कर रहे हैं आज हम आपको बताने वाले की फीको बैस के बारे में और सर स्टार्ट करने वाले फीको बैस सो है सर कैसे आप है रोहन है प्रडीप कैसे मैं तो बहुत अच्छा हैं मैं बताओ के इस हो बस बहुत अच्छा चल रहे है और प्रडीप जोब केसे चल रही है आपकी आपाइब दोगों काफ देस्ट थी को बेख किलिए काफी रिक्वेस्ट आ रहे हैं तो फिको बेख के लिए आप क्या कहना चाहते हैं आपने मेरे को बताया था कि सर आप एक बैज और स्टाट करो जो ओंस एक प्रिको के लिए हो तो कि बहुत सारे ऐसे भी स्टुडेंट हैं जो उनको फीको सीखना है बट मैंने उसमें आपको बताया था कि अभी क्या है कि मेरे पास अभी थोड़ा सा टाइम का वह है तो वो भी ऑप्शन सही था कि और भी है मेरे सर्किल में तो काफी है जो FICO से मतलब बिलॉंग करते हैं बट कुछ चीज़े ऐसी थी कि अगर हमने उन्हें दे दिया अगर वो क्लास नहीं खतम करते हैं अब जैसे मेरा क्या है तो मैं तो अब जब क्लास लेना है तो पूरा का पूरा बैच भी खतम करना है बीच बीच में इसलिए मैं थोड़ा सा डाउट में था लेकिन जैसा कि आप लोगों का कई बार से यह है रिक्वेस्ट कि सरेक तो इस्टार्ट करो तो यह एक से बात है तो आप दोनों की बात में रखता हूं और हमें कि स्टार्ट करते हैं फीको का भी एक बैच सर एक कोश्टन और भी है जैसे आप फीको के बैच स्टार्ट कर रहे हैं तो इसका कोर्स डूरेशन एप्रॉक्स कितना हो सकता है जैसे सीयो का हमारा 40 तू 45 आवर्स 50 आवर्स के अप्रॉक्स हो जाता है अगर हम उसकी बात करें तो सीयो में भी सेम है सुरी एफए में भी सेम है यां तकी एफए में हम ये कह सकते हैं कि एफए में कुछ टॉपिख्स जादा है एफए में थोड़ा सा और जादा लग सकता है जैसे तो हम प्रोक्स जो है 50 फिप्टी आउर लेकर के चलते हैं तो लेकर के चलते हैं थोड़ा बहुत तो इधर उदर खोता रहता है अगर मैं एक शीज और में बताना चाहा था कि FI में थोड़ा सा ये इशू भी आता है वो ये आता है जैसे कि हम FI में आपको पता होगा कि ECC ECC भी SAP का ही वर्जन है जो कि थोड़ा सा पुराना है और S4 HANA जो कि अभी नेया वर्जन आया हुआ अरिक मार्केट में क्या है दिमांड हो देfa दोनों की है छैए ECC हो चैए S4 HANA S4 HANA है तो वेल आनबेस्ट है तो उसमें क्या है कि SAP की एक फंक्सनालिटी है एक छोटी सी फंक्सनालिटी है बहुत बड़ी फंक्सनालिटी नहीं है जैसे कि उसमें हम housebank डिपेंड करता है यानि अगर हमें वो वो फंक्शनालिटी अगर करनी है तो हमें फ्यूरी एप भी चाहिए विदाउट फ्यूरी एप हम वो करनी सकते ठीक उसी तरीके से डेटा माइग्रेशन के लिए पहले एसी सी में ल सम्डवलू होता था अब एस पॉरहाना में क्या है कि ल टीम सी है तो ल टीम सी के लिए एक डिफरेंट है अब दो अगर आपको तो पता होगा कि अगर सर लेना होगा जो की जल्दी मिलता नहीं है कि अगर अगर हम ले भी लेते हैं तो कॉस्ट काफी इंक्रीज हो जाएगा और आउट्पुट नहीं आएगा जितना कॉस्ट इंक्रीज होगा उस रिस्पेक्ट में आउट्पुट नहीं आएगा तो बेस्ट स्टुएंट्स के लिए यह कि वह जो सर्वर हम मतलब था कि एक काम करेंगे सारा का सारा जो है कि हम एसपौरहाना में पढ़ेंगे एसपौरहाना में cover कर दूँंगा मैं लेकिन अपार्ट अफ अफ दिस अगर मैं में आपको आपको पाइगा है यह जो मोडियो रिलेट टूर पांटिंग और हम यह भी क्या सकते हैं कि वह सारी कि सारी एक्टिविटीज आती हैं जो एक्टिविटीज वह आती है जैसे वेंडर कौन है हमारे कंपनी का नहीं होता है वह बाहर का होता है कश्टमर कास्टमर से जो भी हम लें देन गाल हो रहा है वो भी बाहर के थाट पार्टी है एक्सटरनल एक्टिविटी है आग अगर साहते हैं शुgefब शेच में आपको विपतले का वी शीषिश साहक सब्सक्तिन्स हां एक्सटरनल एक्टिवुटींग एना फाइब और F1 में कुछ sub-modules होते हैं, जैसे GL हो गया, AP हो गया, AR हो गया, then assets accounting, cash management, cash accounting, a part of this, इस तरहिके से कुछ छोटे-छोटे, मतलब sub-modules हैं. अब आजाते हैं, CEO, CEO in the sense of controlling, और हम इसे management accounting भी कहते हैं. इसमें क्या होता है कि all activity that is related to a company, the internal activity of the company, controlling में वो सारी के सारी activities आती हैं, जो internal activities होती हैं, यानि company के अंदर के जो expenses होते हैं. अब जैसे sub-object, अगर मुझे कोई controlling में product cost planning करना है, या फिर product cost बनाना, मतलब कोई, मैं कोई चीज production करने जा रहा हूं, तो production करने से पहले क्या होगा, हमें उसको पहले cost निकालना होगा, standard cost determine करेंगे, ठीक है, then उसके बाद determine जब हो जाएगा, फिर हम उसका production ही start करेंगे, फिर actual cost आएगा, फिर variance आएगा, फिर settlement आएगा, ठीक है, तो उसको हम कैसे settlement, तो यह all, all these are activity is related to an internal activity, यहां पर क्या होता है, tax authority या tax related कोई transaction नहीं है, CEO में tax से कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो सब FI का part है, FI में GST भी है, TDS भी है, लेकिन CEO की अगर हम बात करें, तो जैसा कि मैंने बताया, all internal activities का हमारे न, controlling, तो यह सारी चीज़े होती हैं, जो controlling में आती हैं, अब controlling के sub-modules अगर हम देख ले, तो sub-modules कौन से आउंगे, यहां के cost center होंगे, profit center होंगे, then product costing है, इसमें MTS आ जाएगा, MTO and make to order and make to stock, इसमें different scenario हैं, जैसे कि discrete manufacturing, repetitive manufacturing, apart of this, यह सब कुछ करने के बाद, हम यहां पे, यह समझ लो हम क्या करते हैं, controlling में, कि हम कोई भी product बनाने जाते हैं, manufacturing करने से पहले उसका plan cost करते हैं, और फिर उसको produce करते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, market में selling करते हैं, selling करते हैं, तो selling के बाद, हमें report हुए मनाना पड़ता है, जिसे हम COPA बोलते हैं, profitability report, ठीक है, या फिर हम इसे controlling profitability या COPA के नाम से जानते हैं, तो यह all these activities are related to controlling, अलागी अभी तो मैंने ऐसी बता दिया, अभी उसमें नहीं आगा, यह चीज ऐसी है, जो बैट करके और एक एक चीज लिख करके सम्झाने वाली चीज है, तब उसमें ज्यादा समझ में आता है, तो फिलाल, अभी ये लिए ये ठीक है, और कुछ नहीं, बस फिको के लिए कि हमारा batch स्टार्ट होने वाला है, I think कब से हम batch बैच स्टार्ट करेंगे sir? कि यहां में काम करेंगी उसी समय जैसा स्टूडेंट होंगे सुटे बल जो टाइम होगा उसी समय हम चेक कर लोगे तो फिटीक है तो फिर काम करेंगे हम आपको बताया फिए वाला यह थाट पाटी आप है जो कि मिलने पाता फिर यूटिलाइज भी नहीं हो पाता उन दोनों टॉपिक को हम ECC में कवर करेंगे ECC में कवर करेंगे तो students को ये फायदा होगा कि ECC का भी knowledge हो गया और response आना का भी ठीक है उसका भी knowledge हो गया यानि old version और new version दोनों उनको knowledge हो जाए ठीक है सार अपना course content बना के मुझे पर send कर दीजेगा जिससे मां बस्कों को पर्दीब को भी जिलिए को अपको ऑर दीब कोंगा कर दीजेगा अप्रदीप को भी करड़ीट्ली माँ बातंव के साथ चाहिश्योर ठीक है ओके थैंक्यो श्री नहीं और खुरोग को थैक्र diagnosis । जुकत तुकत थी। । । ।